खाने के माजीवाडा विरिज़ के पास देर रात एक कैंटेनर हाथ से का शिकार हो गया जिसमें ड्राइबर गम्भीर डूप से घायल हो गया है जानकारी के मताब एक नाशिक से ठाने की तरफ आ रहे कैंटेनर जिसमें फिलिप कार्ड कमपनी का माल जोड है माजी वाणा विरिज के पास ये कैंटेनर एक कैंटेनर से टकरा गया जिसकी वज़े से इस कैंटेनर का आगे का हिस्सा पूरी तरह से डैमेज हो गया है बताए जा रहा है कि कैंटेनर के अंदर ड्राइवर जकिरिया इस्तलाम फस गया था जिसके बाद अस्थारिये लोगों ने किसी तरह से इसे बाहर निकाला जानकारी के मुताब एक ड्राइवर जकिरिया इस्तलाम के दोनों पेर गंभी डूप से घायल हुए है हाथसे के सूचना पर पहुंची दमकल विभाग और अपत्ती विवस्थापन की टीम ने धायल को अस्पताल में इलाज के लिए भेश दिया है बताय जा रहा है कि हाथसा होने के बाद सड़क पर आईल फैल गया था जिसकी वजह से आने जाने वाले वाहन काफी फिजल रहे थे दमकल कर्मिचारियों ने रोड से आईल को साफ किया और कंटेनर को रोड से हटाया गया जिसके बाद सुचारू रूप से यातायात शुरू हुई कर दो दोआत को राद साने बाद से हैना क्वंबरियों को राद साथान से कि याता हुई दो प्रोड सेुआ है उनक्पुटर्स ने पर में से ठल दोत्जबर्स 10 rus थर को सेवाथस धिसके में से बाद क्यों ग्यां से जोठह से अने टुएं की पहरा फसी